और इस वक्त हमारे साथ लाइव मौजूद है Pakistan से वरिष्ठ पत्रकार Qamar Cheema जी। Qamar Cheema जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका News eighteen India में। इस वक्त जो Pakistan से तस्वीरें सामने आ रही है, पूरी दुनिया देख रही है, Pakistan के हालात को आप कैसे बयां करेंगे?
देखें, imran khan की जो जमात है वो वैसे तो एक सियासी जमात है, लेकिन परेशानी ये हुई है कि ये जो वायलेंस आया है Pakistan के अंदर, इसका क्या करना है। और imran khan तो कहते हैं कि मैं सियासत करूंगा। आप जिस तरह कोर कमांडर लाहौर को जलाया गया, आज जिस तरह जो मिलिट्री और एयरफोर्स के कुछ ऐसे इलाके थे जहां पे फौज को की जो प्रॉपर्टीज है उनको जलाने की कोशिश की गई, इससे लगता यह है कि दो हज़ार ग्यारह में imran khan को फौज ही लेके आई थी सियासत में, जब उस वक़्त के D G I S I Shuja Pasha जो थे उन्होंने इनकी सपोर्ट की। आज वो वो उसके बाद इनकी मदद करते रहे, लेकिन जब ये हुकूमत से बाहर गए तो उन्होंने फौज को गालियां देनी शुरू कर दी और कहा कि मुझे क्यों बाहर निकाला है। तो लगता तो यह है कि imran khan की जमात एक सियासी जमात कम और जो गुंडागर्दी है उसमें ज़्यादा पाई गई है, जिसकी वजह से Pakistan के अंदर लोगों को परेशानी ये हो गई है कि ठीक है सियासी नज़रिया होना कोई बुरी बात नहीं, लेकिन गन्स का इस्तेमाल, तोड़ फोड़, अमलाक को नुकसान, ये सियासी रवैये नहीं हैं। तो जिसकी वजह से मुझे लगता है कि हुकूमत
Qamar Cheema जी, क्योंकि Pakistan में इस वक्त लॉ एंड ऑर्डर पूरी तरीके से चरमरा चुका है, तो Pakistan सरकार की भी ये जिम्मेदारी बनती है, फेल है Pakistan सरकार इसमें।
नहीं, देखिए मेरी बात सुने, इस वक्त मैं इस्लामाबाद में हूँ, मैं कल भी इस्लामाबाद में घूम रहा था, इंटरनली कोई प्रॉब्लम नहीं है। कुछ पॉकेट्स हैं खैबर पख्तूनख्वा में, पेशावर में, लाहौर, फैसलाबाद में, कराची में कहीं कहीं पे, इसके अलावा कहीं पे कोई प्रोटेस्ट नहीं हो रही, एवरीथिंग is normal. लेकिन जाहिर बात यह है कि हुकूमत की जिम्मेदारी है कि इंटरनेट बहाल नहीं कर रहे, क्योंकि अगर इंटरनेट बहाल करते हैं तो इमीडिएटली लोग इकट्ठे होने शुरू हो जाते हैं। सो एक दफा वो जब तक इसको ये जो प्रोटेस्ट
लेकिन Qamar Cheema जी, मैं आपको बीच में रोकूंगी, सवाल ये खड़ा होता है कि ऐसे हालात क्यों बने? एक बड़ा समूह ये कह रहा है कि ये जो गिरफ्तारी imran khan की हुई है ये गैर कानूनी है, इसी वजह से लोगों का गुस्सा सड़क पर उतर रहा है।
नहीं, ये गिरफ्तारी जो है इसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इसको जायज़ करार दिया है। ये गिरफ्तारी जो है ये बिल्कुल गैर कानूनी नहीं है। और दूसरी बात यह है कि imran khan की जो पार्टी है वो सुप्रीम कोर्ट में जा चुकी है गिरफ्तारी को चैलेंज करने।
लेकिन जो जन समर्थन उनको मिल रहा है, जो पीटीआई के कार्यकर्ता इस वक्त सड़कों पर है, आवाम Pakistan की डरी हुई है, जगह जगह इमरान के करीबियों की गिरफ्तारी हो रही है। इसमें अगर हम देखें तो फवाद चौधरी को गिरफ्तार किया गया, इसको आप कैसे देख रहे हैं?
देखें, क्वेश्चन यह है कि जितनी भी लीडरशिप है पीटीआई की वो फिर नाकाम हो गई अपने लोगों को वायलेंस से मना करने में।
हम्म हम्म
सो, ना ही वो कंडेम करते हैं। अब शाह महमूद कुरैशी या जितने बड़े बड़े लीडर हैं, इनको चाहिए ये था कि अगर कहीं पे वायलेंस हो रहा है उसको कंडेम करते हैं, उन्होंने कंडेम भी नहीं किया।
ठीक है, ठीक है चीमा जी, यानी कि आपके लिहाज से जो है गलती सिर्फ imran khan की है, उनकी पार्टी की है, इसमें पाकिस्तानी सरकार का कोई दोष नहीं है। आप रहिए हमारे साथ। इस बीच बड़ी खबर हम आपको बता दें pakistan से ही, pakistan के पेशावर से इस वक्त की सबसे बड़ी खबर मिल रही है। बख्तरबंद गाड़ी को सड़क पर उतारा गया है, उपद्रवियों को काबू करने की कोशिश की गई है। हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं pakistan में। pakistan इस वक्त जल रहा है और पेशावर से ये ब्रेकिंग न्यूज मिल रही है। बख्तरबंद गाड़ी को सड़क पर उतारा गया है, क्योंकि कई इलाकों में अगर हम बात करें, पंजाब प्रांत में, खैबर पख्तूनख्वा।